Hello friends, welcome to my channel. तो दोस्तों आज मेरे पास है एक trimmer, देख सकते हैं ये जो trimmer है ये फिलिप्स का trimmer है और ये जो है ये अभी ख़राब हो चुका है, नहीं चल रहा है। तो इसमें मेन जो प्रॉब्लम है दोस्तों वो इसका जो चार्जिंग पोर्ट देख सकते हैं, इसमें जो है चार्जर लगाने पर ये यहाँ पे एक ग्रीन कलर का लाइट जलता था, वो नहीं जल रहा है। तो यहाँ पे सिंपल सा जो है ग्रीन कलर का एक लाइट जो है वो जलना चाहिए था, लेकिन ये नहीं जल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे इसे जब मैं खोल लेता हूँ तो देखिए दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा जो है मूवमेंट होता है, तो हर बार जो है थोड़ा सा मूवमेंट कभी कभी होता है, लेकिन अभी जो है ये नहीं चल रहा है। तो इसे हम ओपन करेंगे। ज़्यादातर जो है दोस्तों ये trimmer में यही प्रॉब्लम होता है, यहाँ पे फाइव वोल्ट और पाँच सौ मिली एम्पेयर का जो है चार्जर से ये चार्ज होता है, या कोई भी चार्जर से आप जो है टाइप जो माइक्रो यूएसबी वाला उससे ही ये चार्ज होता है। लेकिन ये जो है ये अभी नहीं चल रहा है, तो इसे हम repair करेंगे। तो पहले आपका ऊपर का जो हेड है इसे खोल लेना होगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे मोटर लगा हुआ होता है, ये वाला मोटर, तो इसे साइड में रखते हैं क्योंकि ये जो है ये ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे जो स्क्रू होता है उसे आपको ओपन करना है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे इसका एक ही स्क्रू होता है, इसको मैंने ओपन कर दिया है। तो इसे अच्छे से जो है आपको खोल लेना होगा क्योंकि इसके सामने ही जो है आपका चार्जिंग का पिन जो है लगा हुआ है, ठीक है। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं और कोई जो है आपका स्क्रू नहीं है अंदर वगैरह जो भी है। तो यहाँ पे इस साइड में देख सकते हैं यहाँ पे जॉइंट होता है, जॉइंट में आपको जो है स्क्रू ड्राइवर से या कोई भी आपका जो टेस्टर वगैरह होता है उससे आपको प्रेशर क्रिएट करके यहाँ पे इसका जो ढक्कन है वो खुल जाता है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऊपर का जो ढक्कन है वो खुल गया है और इसमें देख सकते हैं दोस्तों बहुत सारा जो है बाल जमा हुआ है। तो ये जो है ये जमा होने पर ही आपका जो ये trimmer है ये ख़राब हुआ है। तो देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारा जो है बाल यहाँ पे जम गया है, तो इसलिए ये नहीं चल रहा है। तो इसे आप पहले आपको क्लीन करना होगा। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे जो है अच्छे से क्लीनिंग कर लिया है, जितना भी यहाँ पे मैला जमा था, मतलब जो बाल वाल जमा था वो मैंने क्लीन कर दिया है। तो उसके बाद इसे जो है देखेंगे तो देखिए दोस्तों मोटर जो है वो यहाँ पर लगा हुआ है और यहाँ पे जो है छोटा सा बैटरी लगा हुआ है। बैटरी को आपको एक बार दिखाएंगे कि यहाँ पे क्या बैटरी लगा हुआ होता है। देख सकते हैं यहाँ पे चार सौ M H one point two volt का बैटरी है, ये रिचार्जेबल बैटरी है और जो है ये बैटरी का क्वालिटी भी अच्छा ही है। तो दोस्तों यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है वो हम चेक करेंगे। तो पहले हम यहाँ पे जो है चार्जर लगाएंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे चार्जर जो है एक बार जल के जो है वो बुझ रहा है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे चार्जर जो है एक बार जल रहा है और यहाँ पे काम नहीं कर रहा है। तो यहाँ पे पहले आपको क्या करना है, पहले आपको जो है ये चार्जर लगाना है। तो देखिए दोस्तों चार्जर जो है जल रहा है, फिर से ये बंद हो जा रहा है, ठीक है। तो आपको एक बार दिखा देते हैं। तो देखिए इस तरह से ये जलता है, फिर से बुझ जाता है। तो सिंपल से आपको यहाँ पे मल्टीमीटर लेना है। मल्टीमीटर को मैंने बीस वोल्ट डीसी पे सेट कर दिया है और यहाँ पे बैटरी का जो टर्मिनल है वहाँ पे आपको ये लगाना है। देखिए इसमें कितना वोल्टेज है, वोल्टेज कितना आ रहा है वो आपको देखना है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे वोल्टेज जो है वो थोड़ा थोड़ा करके बढ़ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे वोल्टेज जो है कभी आ रहा है कभी नहीं आ रहा है। देखिए कभी आ रहा है तो कभी नहीं आ रहा है।
तो देख ही सकते हैं दोस्तों यहाँ पे वोल्टेज जो है बिल्कुल डाउन हो गया। देखिए यहाँ पे बिल्कुल जो है वोल्टेज नहीं आ रहा है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको सिंपल सा इसे खोलना है। खोलने के बाद यहाँ पे एक चार्जिंग आईसी जो है छोटा सा लगा हुआ होता है, वो यहाँ पर है, देख सकते हैं यहाँ पर। यहाँ पर जो है ज़्यादा मैला जम जाने से कभी-कभी होता है, तो यहाँ पे थोड़ा सा जो है आपको क्लीन करना है। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा जो लिक्विड जो होता है आपका अल्कोहल बेस्ड, उससे क्लीन करना है। तो ये क्लीन करने के बाद यहाँ पे फिर से आपको एक बार का सोल्डर कर लेना है ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो। तो यहाँ पे जितना भी पॉइंट है मैं एक एक करके जो है सोल्डर कर लूँगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैंने जितना भी पॉइंट है वो मैंने एक एक करके सोल्डर कर दिया है। तो इससे क्या होगा दोस्तों, अगर ड्राई सोल्डर होगा तो ये फिर से जो है डिसोल्ड नहीं होगा। तो अच्छे से दोस्तों सोल्डर करने के बाद आपको यहाँ पे जो है चार्ज आईसी जो होता है, चार्जिंग आईसी देख सकते हैं, यहाँ पे छोटा सा चार्जिंग आईसी लगा हुआ होता है। तो यहाँ पर भी आपको थोड़ा सा हीट देना है, ठीक है। तो यहाँ पर भी थोड़ा सा हीट देना है और ताकि इसका भी अगर ड्राई सोल्डर हुआ है ताकि ये अच्छे से सोल्डर हो जाए, ठीक है। तो आईसी आसानी से ख़राब नहीं होता, जो ख़राब होता है पानी की वजह से होता है। देख सकते हैं यहाँ पे ब्लैक कलर का स्पॉट आपको दिख रहा है, तो आपको अच्छे से दिखा देते। तो यहाँ पे जो होता है ब्लैक कलर का स्पॉट देख सकते हैं, यहाँ पे ये वाला ब्लैक कलर का जो है स्पॉट है वो आपको दिख रहा है, ठीक है। ये वाला स्पॉट ये पानी की वजह से हुआ है, जिससे यहाँ पे जो कॉपर होता है, मतलब कॉपर का जो प्लेटिंग होता है, देख सकते हैं ये कॉपर का प्लेटिंग, तो ये प्लेटिंग ख़राब हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसमें यहाँ पर जो है नेगेटिव पॉइंट आता है, तो पहले आपको यहाँ पे मल्टीमीटर से चेक करना होगा। तो यहाँ पे ये रहा मल्टीमीटर, मल्टीमीटर को मैंने 20 वोल्ट डीसी पे रख दिया है, देख सकते हैं। तो उसके बाद आपको चार्जर लगाना है। चार्जर लगाने के बाद पहले आपको ये दोनों पॉइंट देख सकते हैं, नीचे का जो दोनों पॉइंट होता है, नीचे का दोनों पॉइंट में आपको टच करना है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे इसमें आपका कितना वोल्टेज मिल रहा है, देखिए 5.30 वोल्ट, ठीक है। आपका 5 वोल्ट यहाँ पे आ रहा है। उसके बाद यहाँ पर चेक करना है, यहाँ पर देख सकते हैं इस पॉइंट में, इस पॉइंट में आपको चेक करना है, ये दोनों पॉइंट जो वायर यहाँ पे लगा हुआ है जो पीछे से आया है, तो देखिए यहाँ पर भी आपको पाँच five point three zero volt आपको मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे 5.30 वोल्ट देखिए आपको यहाँ पे मिल जाएगा, देख सकते हैं। तो यहाँ पे भी आपको 5.30 वोल्ट मिल रहा है, ठीक है। तो दोस्तों मतलब पावर यहाँ से जो है इधर जा रहा है, ठीक है। अब देखना है तो इसमें जो है आपका कार्बन, इसमें जो है पानी लगा है, जिसकी वजह से यहाँ के प्लेट जो है वो ख़राब हुआ है, ठीक है। तो प्लेट ख़राब होने से क्या होता है दोस्तों, यहाँ पे इलेक्ट्रिक जो है ठीक से यहाँ पर नहीं आता, ठीक है। 5 वोल्ट यहाँ से यहाँ तक ठीक से नहीं आता, कभी अप होता है कभी डाउन होता है। तो एक प्रॉब आपको यहाँ पर लगाना है, यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने एक प्रॉब लगाया है। दूसरा प्रॉब जो है यहाँ पे देख सकते हैं ये पॉइंट इधर से गया है और यहाँ पे हमारा डैमेज हुआ है पानी की वजह से। तो ये पॉइंट कहाँ पर आया है, यहाँ पर। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे हम टच करेंगे तो देखिए दोस्तों यहाँ पे वोल्टेज जो है कभी जो है आ रहा है तो कभी कम हो रहा है। देखिए वोल्टेज जो है डाउन हो रहा है, कभी अप हो रहा है, देख सकते हैं। तो इसका मतलब है ये वाला जगह जो है वो डैमेज हुआ है। तो हमें क्या करना है, हमें पहले तो यहाँ पे जितना भी जगह है उसको सोल्डर करना है। तो यहाँ पे बैटरी में हम लगाएंगे तो देखिए बैटरी में भी वोल्टेज डाउन है, मतलब चार्ज नहीं हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपल से आपको क्या करना है, जंपर लगाना है। यहाँ पर एक सोल्डर करना है और यहाँ पर एक सोल्डर करना है, ठीक है। तो इन दोनों पॉइंट में आपको एक बार सोल्डर करना है। सोल्डर करने के बाद जंपर मार के यहाँ पे लगाना है। उसके बाद देखना है कि यहाँ पे एलईडी जो है वो जल रहा है कि नहीं। तो डैमेज कैसे हुआ है दोस्तों आपको दिखा देते हैं, क्योंकि ये कॉपर का प्लेट है, इसमें लगते ही देख सकते हैं ये डैमेज हो गया, देख सकते हैं ये उठ जा रहा है, ठीक है। तो ये डैमेज हुआ है, देखिए ये बिल्कुल जो है ख़राब हो गया है। तो यहाँ से यहाँ तक का हम एक जंपर मारेंगे ताकि जो हमारा डीसी पावर है वो यहाँ से यहाँ तक आ सके। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने एक छोटा सा ब्लैक जो है वायर लिया है। तो ब्लैक वायर को आपको पहले यहाँ पर लगाना है, ठीक है। इसमें देख सकते हैं यहाँ पे नेगेटिव वाला वायर होता है, तो यहाँ पे मैंने नेगेटिव सोल्डर कर दिया है। देख सकते हैं यहाँ पे पीछे ये वाला वायर जो आया है यहाँ से, तो इसमें नेगेटिव सोल्डर करना है और चार्जर को आपको लगा के रखना है। तो चार्जर के वहाँ पे लगाने पर इसमें सोल्डर करना है, ठीक है। यहाँ पर इसमें, इसमें आपको जो है एक बार सोल्डर कर लेना है। तो देखिए दोस्तों मैंने यहाँ पर भी एक सोल्डर कर दिया, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे जो छोटा सा S M D L E D लगा हुआ है उसे भी आपको जो है यहाँ पे डिसोल्डर कर देना है, क्योंकि वो ख़राब हो चुका है पानी की वजह से। तो देख सकते हैं पानी की वजह से कितना जगह जो है वो ख़राब हो चुका है। तो यहाँ पे ये हटा देते हैं, उसके बदले दूसरा आप इस तरह का जो है छोटा सा एलईडी लगा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर भी आपको ये एलईडी लगाना है। तो यहाँ पे तो मैंने पहले जंपर जो है मार दिया है। तो अभी जो है बैटरी चार्जिंग पे हो रहा है कि नहीं वो हम यहाँ पे एलईडी जो है छोटा सा लगा के देखेंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारा एलईडी जो है वो जल रहा है, ठीक है। देखिए यहाँ पे हमारा एलईडी वो जल रहा है, ठीक है। तो ये एलईडी को आपको यहाँ पर सोल्डर करना है वायर से। तो दोस्तों देख सकते हैं मैंने यहाँ पे जो है जंपर लगा दिया है और यहाँ पे एक जो है नॉर्मल सा आपका जो रेड वाला वायर यहाँ पे आता है, पॉजिटिव वाला जो आपका चार्जर से होके यहाँ पे आता है, यहाँ पर आपको सिर्फ एक एलईडी जो है लगा देना है और यहाँ पे एक वन के का रजिस्टर लगाना है। तो देख सकते हैं दोस्तों मैंने यहाँ पे वन के का एक रजिस्टर लगाया है, यहाँ पे ग्राउंड मतलब ब्लैक वायर के साथ, और यहाँ पे सिंपल सा जो है दूसरा रेड वाला वायर जो है एलईडी का वो मैंने चार्जर का पॉजिटिव के साथ जोड़ दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं चार्जर का पॉजिटिव। तो यहाँ पे जो है अभी हम इसमें चार्ज देंगे तो देखेंगे कि ये चार्ज देने पर काम कर रहा है कि नहीं। देखिए यहाँ पे चार्ज देने पर हमारा एलईडी जो है वो जल रहा है और यहाँ पे देख सकते हैं एलईडी जल रहा है। तो अभी जो है दोस्तों इसमें आप चार्ज दे के भी चला सकते हैं अगर और जो है बिना चार्ज के भी चला सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो ये प्रॉब्लम था ये सॉल्व हो चुका है। सिर्फ इसका जो है एलईडी को आपको यहाँ पे देख सकते हैं एक छोटा सा लाइट होता है यहाँ पे, ये जो ब्लैंक जगह है प्लास्टिक का, यहाँ पे आपको सेट करना है, ठीक है। तो एलईडी को सेट करने के बाद ही आपको इसको जो है बंद करना है। तो एलईडी को भी मैंने यहाँ पे लगा दिया है और इसका जो वायर है दोस्तों आपको सिर्फ जो है थोड़ा सा इसे जो इस तरह से कर देना है ताकि नीचे के साथ जो है कोई टच ना हो। तो यहाँ पे मैंने एलईडी को भी अच्छे से फिक्स कर दिया है। उसके बाद आपको यहाँ पे आपका ये वाला जो ढक्कन है इसे क्लोज़ कर देना है। तो दोस्तों हमने जो है अपना trimmer repair कर दिया है, देख सकते हैं। तो सिर्फ यहाँ पे एक छोटा सा छेद किया है एलईडी लाइट के लिए, तो यहाँ पे हम चार्जर लगाएंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारा एलईडी लाइट जो है वो चल रहा है, ठीक है। अभी जो इस trimmer जो है दोस्तों ये आपका चार्जिंग पर भी चलेगा, ठीक है, और बिना चार्ज के भी ये चलेगा। तो दोनों ही मोड पे आपका ये trimmer जो है काम करेगा और बहुत ही अच्छे से काम करेगा। इसका बैटरी भी अच्छे से वर्क करता है। तो यहाँ पे चार्जिंग पोर्ट जो है वो हमारा ठीक था, सिर्फ अंदर का जितना भी सर्किट था वो पानी की वजह से ख़राब हो गया था। तो यहाँ पे देख सकते हैं अभी जो चार्ज है वो चल रहा है और चार्जिंग के समय भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों ये चल रहा है, सिर्फ आपको यहाँ पे इसका हेड जो है वो लगा देना है। तो देख सकते हैं दोस्तों ये यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे बहुत ही अच्छे से जो है ये चल रहा है। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।